Hello students, welcome to RK Classes. I am Ravinder Kotwal and आज का जो हमारा टॉपिक है वो है history of Kashmir. Okay, so Kashmir once was a lake called as Satisar. Sati means goddess Parvati, wife of Lord Shiva, and Sar means lake. Kashmir एक टाइम में, पहले टाइम में सारा का सारा कश्मीर एक बहुत बड़ी लेक हुआ करती थी, जिस लेक का नाम था सतीसर। सती का मतलब है पार्वती गॉडेस जो है, और सर का मतलब होता है lake. There was a sage called as Kashyap Rishi, son of Marichi and grandson of Brahma and Saraswati. He is known for his Rigvedic hymns. इस लेक के पास एक ऋषि रहते थे जिनका नाम था कश्यप ऋषि। वो मारीची के बेटे और ब्रह्मा और सरस्वती के पोते थे। वो अपने ऋग्वैदिक हिम्स के लिए बहुत जाने जाते हैं। According to Nilmat Purana, which is written in sixth and seventh century AD by King Nila, this is the oldest book of Kashmir, mind it, है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। The lake was protected by Parvati, the daughter of Himalaya Parvat. The Naga kingdom was spread along the banks of Satisar lake. After the marriage of Parvati with Lord Shiva, the couple settled to live at Kash-, uh, Kailash mountain, which is permanent abode of Lord Shiva. तो <clears throat> क्या हुआ कि ये जो लेक थी, इस लेक को प्रोटेक्ट करती थी कौन? पार्वती, जो हिमालय पर्वत की बेटी मानी जाती है। नागा किंगडम था उन दिनों सतीसर लेक के आसपास। जैसे ही पार्वती की शादी हो गई शंकर जी के पास साथ, शिव जी के साथ, तो वो दोनों कैलाश माउंटेन पर रहने लगे, जो कि परमानेंट ठिकाना है शंकर का। Satisar became unguarded, unprotected. Satisar unprotected हो गई। यूटिलाइजिंग दिस अपॉर्चुनिटी, इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए a demon named as Jalad Baba took control of Satisar lake and started to tyrannize the people of Naga kingdom who lived around the lake. इस बात का फ़ायदा उठाते हुए एक शैतान जिसका नाम था जलद बाबा, उसने जन्म लिया सतीसर लेक में और वो नागा किंगडम के लोगों को बेतहाशा सताने लगा। बहुत आतंकवाद मचा के रखा उसने उन लोगों के लिए, उन लोगों के साथ मतलब बहुत जुल्म करने लगा उन लोगों पर। Okay, is it clear? Actually क्या था कि ये जो जलाद बाबा था, इसने एक, अ, ब्रह्मा की भक्ति करके एक शक्ति हासिल की थी, ऐसा नीलमत पुराण में लिखा गया है। ओके, इज इट क्लियर? तो Jalad Baba was immensely powerful by the boon of the Lord Brahma. The Naga king Neel Naga was unable to protect, sorry, to control Jalad Baba. तो जलद बाबा, जैसा मैंने कहा कि ब्रह्मा से उसने शक्ति ली थी, इसकी वजह से जो नागा किंग नील नाग जो थे वो अनएबल थे जलद बाबा को कंट्रोल करने के लिए। Worried King Neel Naga complained to his father Kashyap Rishi. Neel Naga जो है कश्यप ऋषि के बेटे थे और उन्होंने अपने पापा को जलाद बाबा की ये बात सुनाई। Kashyap Rishi further escalated the complaint to Lord Shiva और कश्यप ऋषि ने यही कंप्लेंट जो है फॉरवर्ड की किसको, मतलब एज इट इज़ सुना दी लॉर्ड शिवा को। लॉर्ड शिवा जैसे ही ये सुनते हैं, कंप्लेंट सुनते हैं कि कोई नागा किंगडम को सता रहा है, तो what he did, Lord Shiva immediately came to Satisar with Parvati to punish the outrageous demon Jalad Baba. Seeing furious Lord Shiva, he hid himself in water of the lake. Lord Shiva threw his trident to kill him, but it missed the demon and crashed the western bank of Satisar. All the water of lake drained out through the crack. हुआ क्या, लॉर्ड शिवा फटाफट पार्वती के साथ वापस सतीसर आए। जलाद बाबा ने जब उन्हें बहुत क्रोधित देखा तो वो पानी में छुप गया। पानी में छुपा देख के लॉर्ड शिवा ने वो अपना त्रिशूल उस पर फेंका। त्रिशूल उसे ना लगा, पर जो लेक का जो बारामूला एंड था उस एंड पे लग के उसमें एक बहुत बड़ा क्रैक बना दिया उस, और उस तरफ से पानी जो है ड्रेन होना शुरू हो गया। जैसे ही सारा का सारा पानी ड्रेन हो गया तो जलद बाबा के पास छुपने के लिए जगह नहीं बची और पार्वती ने एक बहुत बड़ा पत्थर मार के उसको मार दिया। Jalad Baba had no place to hide himself. Seeing the demon, Parvati rolled down a big stone and killed the demon and again peace prevailed in the kingdom. और बाद में फिर शांति बहाल हुई इस किंगडम में। जैसे ही सारा का सारा पानी बाहर निकला तो डेमन के पास छुपने के लिए अब जगह नहीं थी, तो पार्वती ने एक बहुत बड़ा पत्थर जो है नीचे रोल किया और उस पत्थर की वजह से वो डेमन मारा गया। और उसके बाद कश्मीर में उस सतीसर लेक के आसपास का जो किंगडम था नागा किंगडम, वहाँ पे फिर से खुशहाली, फिर से शांति आई। After all the water of the Satisar lake drained out, there arose a beautiful valley. The Nagas named the valley as Kashpamar, means lake of Kashyap Rishi. And later on जब पानी वहाँ से निकल गया, then it was called as Kashpa Miru, that means mountains of Kashyap Rishi. तो क्या हुआ, जब सारा का सारा पानी वहाँ से निकल गया तो एक बहुत खूबसूरत वादी ने जन्म लिया जिसका नाम आज के टाइम में कश्मीर है। और उस वक्त उन्होंने उसका नाम रखा था कश्यपमार, जिसका मतलब, जिसका मतलब कश्यप ऋषि की लेक। और बाद में जब सारा पानी बाहर निकला उसे वो कहने लगे माउंटेन ऑफ कश्यप ऋषि। बाद में जब सिटी बनी तो उस सिटी को कहा जाने लगा कश्यपपुरा, मतलब कश्यप ऋषि की city. Still some water that remained in some deep pockets became lakes in the Kashmir Valley. Thus, Dal Lake was one such deep area at the bottom of Satisar Lake. तो जब सारा का सारा पानी चला गया तो जो डीपेस्ट पॉकेट्स थे, जो डीपेस्ट एरियाज थे, वहाँ पे पानी बचा रहा और वो पानी जो है आजकल की जो प्रेजेंट लेक्स हैं वो है, जिनमें से डल लेक भी एक है। Okay, is it clear? Okay, तो अब बात करते हैं हम जियोलॉजी सपोर्ट्स मिथोलॉजी। जियोलॉजी जो है वो मिथोलॉजी को सपोर्ट करती है। Geologist say that entire Kashmir valley was under the water and the approximate size of the vast water body was 5600 square kilometers and average depth uh, was 600 meters. During the creation of Himalayas, due to earthquakes, all water of the lake Satisar drained through the Baramulla fault, which is located on the western end of the valley. So the trident of Lord Shiva also hit the western bank of Satisar. तो क्या होता है, जियोलॉजिस्ट बताते हैं कि कश्मीर बहुत बड़ी एक लेक थी, 5600 स्क्वायर किलोमीटर की लेक थी और इसकी डेप्थ जो थी एवरेज डेप्थ 600 मीटर है। तो एवरेज है तो मींस कहीं कहीं पे वो एक किलोमीटर से ज़्यादा भी डेप्थ थी उसकी। ओके, तो जब हिमालयाज़ बन रहे थे अकॉर्डिंग टू जियोलॉजी तो बहुत सारे अर्थक्वेक्स आए और अर्थक्वेक्स की वजह से जो बारामूला फॉल्ट इस वक्त जियोलॉजिकली जो बारामूला फॉल्ट है उस तरफ से आ, उस वो उन, उन भूकंप की वजह से भूचाल भूचाल जो आ रहे थे उनकी वजह से वहाँ से पानी बहना शुरू हुआ। और आ, यही बात हम उसमें हमारे मिथोलॉजी में जो कही गई है कि लॉर्ड शिवा ने जो अपना त्रिशूल फेंका था वो बारामूला एंड पे ही फेंका था। तो ये दोनों बातें जो है एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। बहरहाल जो भी है कश्मीर की जो हिस्ट्री है वो दोनों बातों से मिलती जुलती है। तो अब कश्मीर की हम प्रेजेंट बात करें तो कश्मीर का एंड शमीरा, का stands for water and Shamira stands for desiccated. So Kashmir का मतलब यहाँ से भी एक वो जगह जहाँ से पानी निकाल दिया गया हो, हैं? तो the place from where water is desiccated is called as Kashmir. Now Ptolemy's Casperia. Ptolemy was a mathematician, geographer and astronomer who lived in Roman Empire in 2nd century AD. His works about Kashmir is referred to as Casperia. Greek historian Herodotus called it as Cas- Caspatyrus. In, he lived in 450 BC, and Chinese travel, travelers like Hiuen Tsang, who was first to came Kashmir, called it as Kashimi लो। एंड लोकल्स, जो वहाँ के लोकल्स थे, they use to call it as Kashir. Ptolemy Roman empire के एक बहुत बड़े मैथमेटिशियन, ज्योग्राफर और एस्ट्रोनॉमर थे। उन्होंने बहुत सारा काम किया। तो उनकी ज्योग्राफ उन्होंने उन्होंने जो काम कश्मीर पे किया उस काम को कहा जाता है कैस्पेरिया। ग्रीक हिस्टोरियन था एक हेरोडोटस, वो कश्मीर को कैस्पाटायरस कहा करता था। चाइनीज़ जो ह्यूनसांग यहाँ पे पहले कश, पहले चाइनीज़ थे जो कश्मीर विजिट किए। कुछ लोग कहते हैं कि वो 629 से 631 तक रहे और कुछ कहीं पे लिखा है कि 634, लेकिन I will go with 629 to 631। ये कश्मीर को कहा करते थे काशीमीलो और कश्मीर के लोकल्स जो है वो काशिर कहते थे। और आज के टाइम में भी अगर आप देखेंगे तो काशिर नाम से एक टीवी चैनल है जो कश्मीर को रिप्रेजेंट करता है, कश्मीर के प्रोग्राम्स आते हैं। तो काशिर लोकल का पुराना दिया गया नाम कश्मीर को। Is it clear sir? यहाँ से भी आपको दो तीन क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये पूरा अच्छी तरह करना है। ओके, अभी तक मैंने जो भी कहा, सतीसर लेक एक बहुत बड़ी लेक थी, कश्मीर ऐसे बना, वहाँ कश्यप ऋषि रहते थे, जो भी कहा इसकी कहाँ से मुझे मालूम। For this all we require sources of history. So sources of history में सबसे पहले हमारे पास आता है नीलमत पुराना, जो सिक्स से एट सेंचुरी AD के बीच लिखा गया था किंग नीला द्वारा, हाँ, इन्हें लॉर्ड नीला भी कहा जाता है। दूसरा इंपॉर्टेंट सोर्स जो है वो है Rajatarangini, which was written during twelfth century AD, written by Kalhana, 1148-49 में लिखी गई थी। इसके बाद द्वितीय राजतरंगिणी लिखी गई जोना राजा द्वारा और तृतीय राजतरंगिणी जोना राजा के ही एक शागिर्द, एक उनके ही स्टूडेंट श्रीवरा ने। तो these are important sources which we require. Okay, Rajatarangini means the river of kings. It contains 7826 verses, 7826 verses है, which are divided into eight books called tarangas, जिन्हें वेव्स कहते हैं। तो मतलब राजतरंगिणी के 7826 जो वर्सेस हैं उनको आठ बुक्स में डिवाइड किया और उन बुक्स को कहा जाता है तरंगास। It was written during the rule of Jayasimha. ये कब लिखी गई है? बारहवीं सदी में। उस वक्त जयसिम्हा का रूल हुआ करता था और लोहारा डायनेस्टी के थे। और उस वक्त का जो कश्मीर का कैपिटल था that was Poonch, modern Poonch. It was translated into Persian by Omar Mulla. Omar Mulla ने फिफ्टीन सेंचुरी में इसे पर्शियन में ट्रांसलेट किया था। कब? उस वक्त जो राजा थे वहाँ के, हमारे कश्मीर के, वो थे सुल्तान ज़ैन उल अब्दीन और इनकी इस बुक का नाम था बहर उल असमर। बहर उल असमर means sea of tales, important बात। फिर यही राजतरंगिणी जो है, it was again translated into English by Aston in nineteen century AD. Okay, तो यहाँ पे भी आपके दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, जिनमें से ये मैंने कहा कि ज़ैनुल अब्दीन के टाइम में इसको ट्रांसलेट किया गया था। ओके, किसमें? पर्शियन में उमर मुला द्वारा, जिस बुक का नाम था बहर उल असमर, जिसका मतलब है कहानियों का समुंदर, एक्चुअली बहुत सारी कहानियों का समुंदर। और ज़ैनुल अब्दीन जो है, he is also known as Akbar of Kashmir. Zainul Abidin को कश्मीर का अकबर कहा जाता है। तो इस इतनी सी स्लाइड पे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बहुत सारे क्वेश्चन हैं। उसके बाद हमारे पास Tarikh Kashmir was written by Haider Malik in 1621। Then Akbarnama and Ain Akbari both were written by Abul Fazl in 1556 and 1590. Kitab ul Hind, it was written during 1017 to 1030 by Abu Rayhan al Biruni. Then Rajdarshini, which was written in 1847 by Ganesh Das. Land of Lamas by Alexander Cunningham and Tarikh Kishtwar by Shivraj Dhar in 19th century. These are some very important sources of uh, the study of uh, history of Kashmir. Okay, तो ये कुछ किताबें हैं जिनमें से हमें कश्मीर की हिस्ट्री डिटेल में मिलती है। Okay, Gonanda first was the first king of Kashmir. Gonanda first is said to have been a relative of Jarasandha, the king of Magadha and father-in-law of Lord Krishna. He fought and died in a war for Jarasandha against Yadavas at Mathura by Balirama. Balirama was brother of Krishna. So ये गोनंदा जो है पहले राजा माने जाते हैं कश्मीर के। जरासंधा जो मगधा के राजा थे और लॉर्ड कृष्णा के ससुर जी जो थे उनके साथ इनके बहुत अच्छे रिलेशन थे। इस वजह से जब जरासंधा की यादोज़ के अगेंस्ट लड़ाई हो रही थी तो ये उनका साथ देने के लिए गए थे, लेकिन वहाँ मारे गए थे बलिरामा के हाथों। Gonanda son Damodar then occupied the throne. तो उसके बाद क्या हुआ, गोनंदा का बेटा जो दामोदर था वो उसने राजगद्दी कश्मीर की संभाली। He set his heart upon avenging his father's death. दिल में पापा के डेथ का बहुत गुस्सा था, बहुत मलाल थी। But suffered the same fate at hands of Krishna in the territory of Gandhara. Both of them had gone there to participate in a Swayamvara. तो गोनंदा का बेटा दामोदर ने उसके बाद, गोनंदा के बाद कश्मीर की गद्दी संभाली। उसके दिल में बहुत गुस्सा था कि मेरे पापा की जो मृत्यु, जो डेथ की है उन्होंने मेरे पापा को जो मारा है। तो क्या हुआ, उनकी जब कृष्ण से मुलाकात हुई, उनकी लड़ाई हुई कृष्ण से, कहाँ, गंधारा लैंड पे। दोनों वहाँ पे एक स्वयंवरा में पार्टिसिपेट करने के लिए गए थे, लेकिन हुआ ये कि कृष्णा ने उनको मार दिया। Thereafter Krishna got Damodar's pregnant widow Yashobati installed on the throne.
But later when she gave birth to the to a son he was crowned as Gonanda second. Krishna ने देखा कि दामोदर की वाइफ जो है वो प्रेग्नेंट है, तो उन्हें बहुत दुख हुआ और उन्होंने क्या किया कि उस उसका नाम यशोवती था, उस यशोवती को राजगद्दी पे बैठा दिया। बाद में जब उसने बेटे को जन्म दिया तो उसे उसका नाम गोनंदा टू रखा गया। दामोदर और यशोवती का बेटा है और इसको उन्होंने बाद में गद्दी पे बैठा दिया। About this time the about this time broke out the Mahabharata war. As the king of Kashmir was still an infant, his help is said to have been sought neither by Kauravas nor by Pandavas. तो इस दौरान महाभारत का युद्ध जो है वो शुरू हो चुका था और आपने देखा होगा कि महाभारत के युद्ध में कहीं भी जिक्र नहीं है कश्मीर के किसी भी राजा का। तो ये रीज़न है कि कश्मीर का उस वक्त का जो राजा है वो एक छोटा सा इन्फेंट था। A list of all the kings of Kashmir is given at the end of this video, so I am discussing the important ones here only. जो कश्मीर के गोनंदा से लेकर एंड तक जितने भी राजा हैं उनकी लिस्ट में इसी वीडियो के एंड में दूंगा। इस वीडियो में अदरवाइज़ क्या कर रहा हूँ मैं, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है as the point of view of examination, examination point of view से जो भी इम्पॉर्टेंट राजाज लग रहे हैं, किंग्स लग रहे हैं या कोई भी डायनेस्टीज जो है उन वही बातें मैं इसमें डिस्कस करूंगा। अदरवाइज़ बाकी का पार्ट जो है वो इसी वीडियो के एंड में आपको एक लिस्ट देता हूं जिसमें सभी किंग्स के नाम लिखे होंगे विद डेट्स, कब से कब तक उन्होंने राज किया, कहाँ पे राज किया। Okay. Porus being defeated by Alexander the Great in the Battle of Hydaspes was allowed to retain his kingdom in 327-26 BC. Porus Porus जो है कश्मीर के एक ग्रेट राजा रह चुके हैं जिनकी आज की जनरेशन को पूरी कहा जाता है। इसको अलेक्जेंडर द ग्रेट ने हराया था हैदस्पस की वार में। हैदस्पस कहाँ है? झेलम और चिनाब के बीच में आ, की लैंड उस वक्त वहाँ पे लड़ाई हुई थी। किसके साथ? अलेक्जेंडर के साथ। अलेक्जेंडर से ये हार गए थे, लेकिन इनका जो तरीका था, इनके जो टेक्निक्स थी, उसकी वजह से अलेक्जेंडर ने इनको इन वो जो अलेक्जेंडर ने एरिया जीता था वो तो वापस किया। ऐसा भी माना जाता है कि उसके अलावा भी अलेक्जेंडर ने जो बाकी राजाओं से थोड़ा जो भी पार्ट जीता था उसका भी कुछ हिस्सा पोरस को उन्होंने गिफ्ट में दिया था, ऐसा माना जाता है, ऐसा कुछ बुक्स में लिखा गया है। ओके, यहाँ पे आपके पास बैटल ऑफ हैदस किन के किन महारथियों के बीच, किन राजाओं के बीच में लड़ी गई, एक क्वेश्चन, कब लड़ी गई दूसरा क्वेश्चन, और उसका नतीजा क्या हुआ। उसके बाद सम्राट अशोका, 304 to 232 BC he ruled Kashmir and introduced Buddhism to Kashmir. He built old city of Srinagara, पुराना धिस्तान कहा जाता था, आज जिसे पंडिरा थान कहा जाता है। ओके, ये पहले राजा हैं जिन्होंने बुद्धिज़्म को कश्मीर में लाया। Before it there was only Hinduism. और उन्होंने जो श्रीनगर की सबसे पुरानी सिटी जो थी, जिसे उस वक्त पुराना धिस्तान कहा जाता था, आज जिसे पंद्रह थान कहा जाता है, वो सिटी इन्होंने ही बिल्ड की थी। किसने? सम्राट अशोका ने। Okay, is it clear? Kushan dynasty. Kushan dynasty जो है ये एक्चुअली दो तरह की थी, मतलब दो पार्ट्स में थी। पहले जो पहले जो पार्ट था वो ग्रेटर कुशानाज कहलाते थे, थर्टी AD से टू थर्टी AD के बीच में आए। और दूसरा जो पार्ट था इनका तो वो लिटिल कुशानाज कह सकते हैं, मतलब थोड़े लोअर थे, वीकर थे। सो फाउंडर जो था इसका कुजूला कैडफाइसेस, जो थर्टी से एटी AD तक जिसने रूल किया। उसके बाद कनिष्का, कनिष्का बहुत ग्रेट किंग माने जाते हैं इस डायनेस्टी के, जिन्हें किंग ऑफ किंग्स कहा जाता था। इनकी अचीवमेंट्स की बात करें तो डेवलपमेंट ऑफ सिल्क रूट, जो सिल्क रूट है वो इसी टाइम में बना। महायाना बुद्धिज़्म को इन्होंने बहुत स्प्रेड किया। और इस ग्रेट जो ग्रेटर कुशानाज थे, इनके जो लास्ट किंग रहे वो रहे वासुदेवा फर्स्ट। ठीक है, लिटिल में क्या था, लिटिल का पहला किंग जो था वो 247 से 267 तक वशिष्का थे। और उसके बाद जो लास्ट किंग था इधर भी वासुदेवा था, हाँ वो भी वासुदेवा, ये भी वासुदेवा, इसलिए इसे वासुदेवा टू कहा जाता है। और इसने रूल किया 270 से 300 AD तक। ओके, इनके इतने नाम ही बहुत मतलब नाम ही कर लिया उतना ही काफ़ी है। उसके बाद कुषाण डायनेस्टी की एक और बात कहें कि ये वसुदेवा वन जिसे ग्रेट का लास्ट रूलर कहा जाता है, मतलब ग्रेटर कुशानास का लास्ट रूलर कहा जाता है। ओके, बुद्धिज़्म उन दिनों अपने पीक पे थी। किन दिनों? कनिष्का के रूल में। उन्हीं दिनों इसको दो वर्जन में बांटा गया था, महायाना और हायाना में, हिनयाना, महायाना और Hinayana. Fourth Buddhist council was also convened by Kanishka. Fourth Buddhist council जो हुई थी वो किसने कन्वीन की थी? कनिष्का ने कन्वीन की थी। और जो फोर्थ काउंसिल हुई थी इसमें बहुत सेलिब्रेटेड स्कॉलर्स आए थे, जैसे अश्वघोषा, नागार्जुना, Vasumitra, ये बहुत ग्रेटर नाम थे। The main fruit of this council was a commentary known as Mahavibhasha. और इसका जो इस इस काउंसिल का जो एक मेन फ्रूट मतलब क्या निकली वहाँ से, वहाँ एक कमेंट्री जो भी बातचीत हुई थी उस बातचीत को पूरा रिकॉर्ड किया गया और उसे महाविभाषा कहा जाता है। उस कमेंट्री को जो भी रिकॉर्डिंग हुई, उसकी रिकॉर्डिंग कैसे हुई, जैसे आज हम मोबाइल्स में या टेप रिकॉर्ड में या दूसरी रिकॉर्डिंग होते हैं वैसे नहीं, उसको लिखा गया और उस उस कमेंट्री की पूरी लिखाई को कहा जाता है विभाषा, महाविभाषा। इसके बाद आता है हमारे पास कारकोटा डायनेस्टी। कारकोटा डायनेस्टी का जो फर्स्ट किंग था वो था दुर्लभ वर्धना, जिसे दुर्लभका भी कहा जाता था और प्रत, प्रतिपादित्या भी कहा जाता था। ठीक है, तीन नाम है, दुर्लभ वर्धना, दुर, दुर्लभाका और प्रतिपादित्या भी कहा जाता है। 288 से 338 तक रूल किया। ग्रेटर रूलर जो थे इस किंगडम के वो थे ललित आदित्य। ललित आदित्य को भी मुक्तापीड़ा भी कहा जाता है। इन्होंने रूल किया 431 से 467 AD तक। और he was this one Lalita Aditya जो है, he was one who built the Martand temple, जिसे सन टेम्पल भी कहा जाता है। मार्टन टेम्पल जो है कश्मीर के कहाँ पे है, अनंतनाग में। तो अनंतनाग में ये जो टेम्पल है मार्टन टेम्पल, ये बनाया था ललितादित्य ने। और इस डायनेस्टी का जो लास्ट रूलर रूलर थे वो थे सुखवर्मा। सुखवर्मा ने रूल किया 845 से 852 AD तक। ओके, तो यहाँ हम इस सन टेम्पल की बात कर रहे थे जिसे मार्टन टेम्पल कहा जाता है। हाँ, ये कहाँ बनाया गया था, अनंतनाग में। अभी इसके अवशेष ही मिलते हैं। उसके बाद जो डायनेस्टी आती है हमारे पास वो है उत्पाला डायनेस्टी। उत्पाला का जो फाउंडर थे, फर्स्ट रूलर जो थे वो थे अवंती वर्मन। 852 से 880 AD तक उन्होंने रूल किया। He was greatest ruler of Utpala dynasty. तो ये ग्रेटेस्ट में भी यही आते हैं। मैंने आपको एक बात कही थी कि आप आ, पहला रूलर ग्रेटर और लास्ट जो है उसे पढ़ना चाहिए। तो उत्पाला डायनेस्टी की जब बात करते हैं हम तो अवंती वर्मन जो है he was he was greatest as well as first. उसने क्या किया, उसका एक बहुत बड़ा काम है, he built the embankment of Wular. Wular की जो चारों तरफ से एम्बैंकमेंट है वो इसने बनाई थी और इसको महापद्मा कहा जाता है। Then Anandavardhana and Ratnakar were his court poets. इसके कोर्ट के जो पोइट्स थे आनंदवर्धन और रत्नाकर थे। He discovered Avantipura and last ruler was Unmati Unmatvanti 934 से 36 तक रूल किया। ओके।
यस्कारा रूलर्स की कुछ लिस्ट है। दिस डायनेस्टी जो ये यस्कारा डायनेस्टी को आ, कहा, एक और बात कहा जा, कही जाती है, वो क्या, गुप्ता डायनेस्टी भी इनको ही कहा जाता है, ठीक है। यस्कारा इसका फाउंडर था। कुछ लोग पर्व गुप्ता को बोलते हैं, एक्चुअली यस्कारा फाउंडर था और पर्व गुप्ता ने पहली बार गुप्ता सरनेम यूज़ किया था, ये डिफरेंस है। ओके, सो मतलब अभी हम यस्कारा को हम गुप्ता डायनेस्टी ही बोलते हैं। सो गुप्ता डायनेस्टी में फाउंडर का कौन आएगा? यशस्कारा। यशस्कारा फाउंडर है। इस, इस डायनेस्टी की जो सबसे फेमस बात रही है, चीज़ रही है, वो रही है queen Didda for her beauty. वो बहुत खूबसूरत थे, वैसे तो कोई भी औरत खूबसूरत ही होती है, लेकिन ये शायद थोड़े ज़्यादा थे। तो <clears throat> पर्व गुप्ता इसका फोर्थ था जिसकी, जिसने गुप्ता सरनेम चूज़ किया। अब हम बात कर रहे थे उस लेडी की। She was last ruler of the dynasty, इस डायनेस्टी की लास्ट रूलर थी। She crowned Udayraj her brother son, ठीक है, उसने अपने ब्रदर के बेटे को वहाँ पे इस राजगद्दी पे बैठाया था। Udayraj is also called as Sangram Raja, इस उदयराज को संग्राम राजा भी कहा जाता है। ओके, संग्राम राजा गुप्ता डायनेस्टी का नहीं है, तो इसके आगे क्या हो जाएगा, गुप्ता डायनेस्टी के बदले सम्राट ये संग्राम राजा जो है ये अपने से ही डायनेस्टी शुरू करेंगे, जो भी इनकी डायनेस्टी होगी, ठीक है। Because he belonged to Lohara dynasty, so that means during this time Gupta dynasty जो है ख़त्म हो, हो जाती है। लोहारा डायनेस्टी में फर्स्ट किंग तो क्लियर हो गया, संग्राम राजा ही होंगे जो 1012 से लेकर 27 तक राज किया। ग्रेटेस्ट रूलर जो है इसका लोहारा डायनेस्टी का वो जयसिम्हा है, जिसके टाइम में क्या हुआ था वो आपको मैंने बता दिया पहले। लास्ट जो इस किंगडम का था वो सुहादेवा और वन, वन थ्री ज़ीरो वन से ट्वेंटी तक रहे। Kota Rani's father Ramchandra was commander in chief of Suhadeva. Suhadeva जो लास्ट, लास्ट किंग जो था उसके कोर्ट में कमांडर इन चीफ था रामचंद्र। रामचंद्र इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका आगे रोल आने वाला है, इसलिए जब हम downfall of Hindus, downfall of Hindus पढ़ेंगे, मतलब डाउनफॉल ऑफ हिंदू रूलर्स, तो Ramchandra appointed an administrator Rinchan a Ladakhi. He cleverly killed Ramchandra and appointed his son as administrator of Leh Ladakh and married Kota Rani. He was influenced by Shams Uddin Shah Mir and converted to Islam. Ramchandra ने क्या किया था, एक लद्दाखी आदमी जिसका नाम रिंचन था उसको एक छोटी सी पोस्ट दी थी एडमिनिस्ट्रेटर, लेकिन ये एडमिनिस्ट्रेटर चालू था, इसने रामचंद्रा को मार दिया, जैसे कैसे बहुत चालाकी से मारा था। उसके बाद इसने क्या किया, रामचंद्रा के बेटे को अपॉइंट किया administrator of Leh Ladakh administrator, और उसकी सिस्टर मतलब रामचंद्रा की बेटी और जिस लड़के को वहाँ पे लगवाया था, एडमिनिस्ट्रेटर बनाया था लेह लद्दाख का, उसकी सिस्टर कोटा रानी से शादी की। और उन दिनों में एक सूफ़ी संत शम्सउद्दीन शाह मीर जो इंडिया में आए हुए थे, उनकी बातों में आके उनकी, उन्होंने उन, उनका वे ऑफ प्रेयर्स देख के इसने इस्लाम को कबूल किया, मीन्स इस्लाम में कन्वर्ट हो गया Rinchan. He changed his name from Rinchan to Sultan Sadruddin Shah. इसने अपना नाम रिंचन से सदरुद्दीन शाह रखा। उसके बाद कभी ये रिंचन शाह तो कभी रिंचन मलिक भी रहे, और भी बहुत सारे नाम इन्होंने अपने चेंज करते रहे time to time. He ruled Kashmir from 1320 to 1323 AD। तीन साल की इन्होंने हुकूमत की कश्मीर में, 1320 से लेकर 1323 तक। ओके, तो ये यहाँ से हमारे जो डाउनफॉल शुरू हुआ। Rinchan actually he was a Hindu, इसने चेंज किया अपने नाम को, इसने इस्लाम कबूल किया, इसने अपने नाम को चेंज किया, इसने श्रीनगर को, श्रीनगर का नाम चेंज किया। He renamed Srinagar as Rinchanpura, built the mosque known as Bad Masjid on the site of Buddhist temple. Buddhist के एक टेम्पल पे इसने मस्जिद बनाई जिसे बड मस्जिद के कहा जाता है, और बड मस्जिद मीन्स, बड मस्जिद मीन्स एक बड़ी मस्जिद बनाई। It was first mosque built in Kashmir. तो सबसे पहली मस्जिद जो कश्मीर में बनी है उसे किसने बनाया है? रिंचन ने। Important. Rinchan died as an assault of assassination after ruling for three years. तीन साल के बाद इन्हें मारा दिया गया और after that Kota Rani ruled and was last Hindu ruler. उसके बाद कोटा रानी ने रूल किया और कोटा रानी जो है उन्हें माना जाता है लास्ट हिंदू रूलर, क्योंकि उसके बाद ये जो, हाँ, जो, ये जो सेंट थे जिनकी वजह से ये रिंचन ने अपने आप को इस्लाम में कन्वर्ट किया, जिनके प्रेयर्स को देख के, जिनकी टीचिंग को, प्रीचिंग को देखकर इन्होंने अपने आप को चेंज किया था, ये आगे जाके अपनी डायनेस्टी को कश्मीर में उसकी नींव बिछाने वाले थे। तो उसके दो बेटे थे, वो दोनों को ही इस सेंट शाह मीर ने मार दिया था। So two sons were killed by Shah Mir. Okay, Muslim rule in Kashmir की बात करें तो फाउंडर शम्सउद्दीन मीर शाह 1339 में, उसके बेटे जमशेद 1343 में, दूसरा बेटा अलाउद्दीन 1347 में, देन शिहुद्दीन 1354 में, कुतुबुद्दीन 1373 में, सिकंदर एटी 1389 में हैं।
Shahuddin is known as Lalitaditya of medieval history. Medieval history का ललितादित्य माना जाता है शाहुद्दीन को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके रूल में सैयद अली हमदानी, सैयद अली हमदानी जो सूफी संत थे, पहली बार कश्मीर विजिट किए थे शाहुद्दीन के टाइम में। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ग्रेटेस्ट रूलर चार पांच थे, सिकंदर था, जैनुल अब्दीन था, फतेह शाह था, मोहम्मद शाह। वैसे मैक्सिमम अच्छे ही रूलर रहे इनके सबके। हाँ, सिकंदर ने क्या किया है, he he was also called as Aurangzeb of Kashmir. क्यों? क्योंकि ही बहुत ये क्रूअल था, इसने आइडल जो मूर्ति पूजन था वो बंद कराया, डांस ड्रामा बंद कराया, म्यूज़िक व्यूज़िक इस तरह की चीज़ें इनको बिल्कुल पसंद नहीं थी। और दूसरी तरफ इन्होंने क्या किया, जामिया मस्जिद बनाई, हज़रत सैयद अली हमदानी का टॉम्ब बनाया और उस टॉम्ब को खानकाए मौला कहते हैं। खानकाए मौला मीन्स टॉम्ब ऑफ हज़रत सैयद अली हमदानी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये, ठीक है। उसके बाद उसके बाद जैनुल अब्दीन ने क्या किया, Zainul he was also great king, he was known as Badshah means great king. He abolished, उसने जाजिया ख़त्म किया, स्लाटर ऑफ काउज ख़त्म कर दिया, हिंदूज़ को टेम्पल बनाने की परमिशन दी, हैं, so that's why he was great. उसके बाद ही अबोलिश्ड जाजिया टैक्स, ये मैंने बता दिया। बिल्ट थ्री आर्टिफिशियल आइलैंड्स, इसने तीन आर्टिफिशियल आइलैंड्स बनाए थे। आ, चार चिनार को रूपा लंक कहा जाता, सोना लंक गोल्ड, गोल्ड लंक मीन्स सोना लंक मीन्स गोल्ड लंक, ये दोनों डल लेक पे बनाए थे, और जैनुल लंक बनाया वुलर लेक पे। ओके, उसके बाद इन्होंने क्या किया, रामायणा, महाभारत और गीता, ये जो बुक्स थी उस वक्त की रिलीजियस बुक्स, उन सबको ट्रांसलेट किया गया पर्शियन में इसके टाइम में। Okay, this is important thing of this ruler. Habib Shah was last ruler of this dynasty. Shah Mir dynasty की जो का जो लास्ट रूलर था वो था Habib Shah, and he was decrowned by Ali Shah Chak. उसका जो रूल ख़त्म करवाया वो अली शाह चक थे एक, जो आके इंडिया में चक डायनेस्टी शुरू कर दिए। Okay, is it clear? Okay. Chaks rule in Kashmir, Chaks का जो रूल आया कैसे आया? Ali Shah Chak was first ruler, he means he was founder. 1570 से 1578 तक इसने रूल किया। Chaks are believed to be resident of Gilgit Hunza area.
हैं, गिलगिट होंजा जो एरिया है उस वहाँ के माने जाते थे वो। और they resisted the attempts of Babur Humayun to annex Kashmir. वो बाबर हुमायूं जो कोशिश कर रहे थे कश्मीर को एनेक्स करने की, तो ये वो रूलर्स थे, चक्स वो रूलर्स थे जो उनको रोके हुए थे, कश्मीर में मुगल्स ना पहुँचे, ये रोक लिए करते थे। Yusuf Shah Chak was second ruler of the family. He married Habba Khatun, the nightingale of Kashmir, most important, also known as Zon. Zon Kashmiri में चांद को बोलते हैं, Zon means moon. She was greatest poetess of Kashmir. Yusuf Shah की ये बात याद रखिएगा कि उसकी शादी हब्बा खातून से हुई थी। हब्बा खातून जो है नाइटिंगेल ऑफ कश्मीर कहलाती हैं, उन्हें जोन कहा जाता है। जोन मीन्स चांद, चांदनी है, और वो बहुत ग्रेट पोइटिस थी। Yusuf son Yaqub Shah Chak was last ruler of this हैं, इनका लास्ट रूलर जो था वो था यूसुफ का बेटा याकूब शाह। पंद्रह सौ उनानवे तक उन्होंने रूल किया। His father Yusuf was, ये जो यूसुफ थे इनको इम्प्रिजन किया था मुगल्स ने, बिस्वाक जेल बिहार में रखा गया था। और याकूब शाह जो है इसको भी जहर खिलाया गया था, he was poisoned. Chaks rule के बाद क्या हुआ, हमारे पास आए Mughal rule. Mughals attacked Kashmir even during Babur and Humayun but failed. It was Akbar who was able to annex Kashmir. His commander Qasim Khan was hero of the victory. Mughal army was defeated two times earlier. Achievements की बात करें तो हरि पर्वत फोर्ट का आउटर वॉल और नसीम बाग अकबर के टाइम में बनाई गई है। मुग़लों ने पहले भी कोशिश की, बाबर और हुमायूं के टाइम में भी कोशिश की, लेकिन कामयाब नहीं हुए। कासिम खान जो अकबर का कमांडर था वो पहला हीरो रहा जो कश्मीर के लिए विक्ट्री, मुग़लों के लिए कश्मीर की विक्ट्री लेके आया। यहाँ पे क्या किया, हरि पर्वत फोर्ट, यहाँ पे एक नगरी बसाना चाहते थे जो ख्वाब ही रहा, बस बसाए तो नहीं, लेकिन उस नगरी को बसाने, नगौर नगरी बोलते हैं, वो बसाने के लिए उन्होंने बाहर से चार दीवारी शुरू की थी हरी फोर्ट की, और उसके अंदर का जो पार्ट है वो बाद में बनाया गया। ओके, अबुल फतेह, अबुल फत जलाल उद्दीन मोहम्मद अकबर सन ऑफ हुमायूं, इनका पूरा नाम, अकबर का पूरा नाम अब्दुल फत जलाल उद्दीन मोहम्मद अकबर। और सो अकबर ने क्या किया, जो कश्मीर था उसको अफ़गान प्रोविंस जो काबुल सूबा था उसमें ऐड कर दिया 1586 में। तो कश्मीर अब उनके काबुल का काबुल का हिस्सा हो गया। Okay, Akbar son Jahangir, also known as Salim, loved Kashmir a lot. He spent many summers in Kashmir, married Mehrunnisa, wife of Sher Afghan, renamed her as Noor Jahan, and the couple planned Shalimar Bagh. तो जहांगीर जिन्हें सलीम भी कहा जाता था। वो शेर अफ़गान की वाइफ मेहरू निसार से शादी किए, जिसे वो नूर जहान नाम दिए, और इन दोनों ने मिलके, पति पत्नी ने मिलके शालीमार बाग को बनाया। नूर उद्दीन मोहम्मद सलीम इनका पूरा नाम था। ओके, हाँ, उससे पहले हम बात करेंगे Nishat Bagh was commissioned by her brother Asif Khan. हाँ, Char Chinar were migrated to Kashmir during Jahangir's rule and he was followed by Shah Jahan who built Chashme Shahi and Royal Spring. तो इसके साले साहब आसिफ खान ने निशात बाग बनाए। कश्मीर में जो चिनार, इतने जो चिनार के दरख्त हैं वो जहांगीर के टाइम में बाहर से यहाँ पे आए, और चश्मे शाही जो रॉयल स्प्रिंग है उसे इनके बेटे शाहजहां ने बनवाया। ओके, मोहीउद्दीन मोहम्मद औरंगज़ेब आलमगीर भी कहा जाता था। He was ascended to throne in 1658। He was also known as Zinda Pir. इसे इसे जिंदा पीर भी कहा जाता था। इंपॉर्टेंट बात है। उसने क्या किया, उसने 14 गवर्नर्स रख लिए कश्मीर में and he built Jamia Masjid of Ladakh. He beheaded ninth Sikh Guru Tegh Bahadur. Tegh Bahadur को इन्होंने मार दिया, और मारा भी कैसे, in front of massive crowd. After his death influence of Mughal empire declined in Kashmir. लेकिन इनकी डेथ के बाद, औरंगज़ेब की डेथ के बाद कश्मीर में मुगल्स का इन्फ्लुएंस आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गया। ओके, इज इट क्लियर? उसके बाद क्या हुआ, अफ़गान रूल जिन्हें दुरानी डायनेस्टी या सदोज़ाई किंगडम भी कहा जाता है, इसमें अहमद शाह दुरानी, इसको अहमद शाह अब्दाली भी कहा जाता है। He raided India 8 times, 8 बार उसने इंडिया पे अटैक किया, लेकिन he attacked Mughal at Shopian in 1753। He appointed 28, 1753 में वो जीत भी गया। ही अपॉइंटेड 28 गवर्नर्स, जिनमें 27 अफगान गवर्नर थे और एक जो था वो हिंदू गवर्नर था, तो वो एक था, इसलिए उसका नाम आपको याद रखना चाहिए। ही वाज सुख जीवन मल, उसका नाम था सुख जीवन मल। अत्ता मोहम्मद खान इसका जो 27 गवर्नर थे उनमें से एक ग्रेटेस्ट गवर्नर था, हैं। और इन्होंने क्या क्या किया है, हरि पर्वत फोर्ट बनवाया, हाँ, हरि पर्वत फोर्ट का ऊपर का जो पार्ट है कोहे मेहरान बनवाया। हरि पर्वत फोर्ट को ही कोहे, कोहे मेहरान कहा जाता है। देन शरीका टेम्पल, शरीका देवी टेम्पल बनवाया, हाँ, गॉडेस दुर्गा का मंदिर है ये। देन मखदूम साहिब मस्जिद बनाई, ये क्या है, श्राइन ऑफ हमज़ा मखदूम है। एंड छठी पातशाही गुरुद्वारा, ये काम इन्होंने करवाए कश्मीर में। ओके, उसके बाद इस जहाँ फाउंडर की बात करें तो फाउंडर मैंने बताया अहमद शाह दुर्रानी जी में, जिन्हें अहमद शाह अब्दाली भी कहा जाता है, और लास्ट किंग इनका जो था वो शुजा शाह दुर्रानी था। Okay, so this is How Durrani kingdom started and ends. उसके बाद सिख रूल शुरू होता है रंजीत सिंह के टाइम में। ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को क्या करते हैं, 1819 को ही took his thirty thousand troops to Kashmir through Pir Panjal. Pir Panjal के रास्ते से तीस हज़ार अपनी सेना लेके वो आगे बढ़ते हैं। अपनी सेना को तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एडवांस फोर्स जो है उस दीवान चंद उसको कमांड कर रहे हैं, दूसरी रेयर गार्ड जो है उसको खड़क सिंह कमांड कर रहे हैं, और तीसरी जो रिजर्व ट्रूप्स रखे हैं उसको कमांड कर रहे हैं खुद रंजीत सिंह। तो दस दस हज़ार के तीन टुकड़े बना के पहली बार ये 20 अप्रैल 1819 को कश्मीर पे अटैक करने के लिए निकल पड़े लाहौर से। Okay, first two groups march to Bhimber, captured the fort of local Hakim, defeated Agrullah Khan of Rajouri and appointed his brother Rahimullah Khan as Raja of Rajouri. Okay, and, uh, क्यों ऐसा क्यों किया? For the assistance in navigating the Behram pass, the lower end of Pir Panjal. इन्होंने क्या किया, रजौरी में जाके रजौरी के किंग अगरुल्ला खान को मार दिया। उसके बाद उस, उसके ब्रदर को, उसके भाई जो, अ, रहीमुल्ला खान थे उनको राजा बना दिया और उन्हें इस शर्त पर राजा बनाया कि वो उन्हें बहराम पास जो है वो पास कराने में हेल्प करें। उन्होंने एग्री किया तो राजा बन गए। और ये उनका आगे बढ़ने का, सिख रूल्स का, सिख की सेना जो थी उनका आगे बढ़ने का ये एक तरीका बना। ऑन थर्ड जुलाई 1819, 13 जुलाई को क्या किया उन्होंने, बैटल ऑफ शोपियां, शोपियां में एक बैटल हुई। किसके दौरान, किसके दरमियान, किसके बीच में हुई है? हाँ, जो फोर्सेस सिख्स अपनी फोर्स, जो सिखों की जो फोर्स थी वो और दुर्रानी फोर्स। दुर्रानी किंगडम में उस वक्त के जो गवर्नर थे जब्बार खान, वो बहुत अच्छा लड़े इनके साथ, लेकिन लड़ने के बाद रिज़ल्ट इस जो बैटल का हुआ वो ये हुआ कि सिख जो थे उस लड़ाई को जीत गए और वो कश्मीर को जीत गए। इन्होंने अपने 10 गवर्नर्स कश्मीर में, रंजीत सिंह ने अपने 10 गवर्नर कश्मीर में अपॉइंट किए, जिनमें जो सबसे पहला था वो था दीवान मोतीराम, ग्रेटेस्ट की बात करें तो वो मियाँ सिंह था, और लास्ट जो था वो था इमाम उल दीन, ओके, शेख इमाम उल दीन। तो इस तरह से 10 में से ये 3 नाम बताए मैंने, first, greatest and last. Okay, the lion of Punjab Maharaja Ranjit Singh died on 1839. His son Duleep Singh was throned as king. On 11 December 1845 the first Anglo-Sikh war Was broken at Sobraon. Okay, Duleep Singh being five to seven year old was defeated. कुछ इनकी पाँच सात साल उम्र थी, कहीं पे पाँच साल लिखा है, कहीं पे सात साल लिखा है। शेर पंजाब कहा जाता था महाराजा रंजीत को। इन, इनकी मृत्यु हुई 1839 में। उस वक़्त उनके बेटे दुलीप सिंह जो बहुत छोटी उम्र के थे, मतलब पाँच या सात साल की उम्र के थे, उन्हें राजगद्दी पे बैठाया गया। और इसी दौरान 11 दिसंबर 1845 में क्या हुआ, एंग्लो सिख वार हुई, एंग्लो सिख वार हुई। और इस एंग्लो सिख वार का नतीजा क्या हुआ, इसका नतीजा ये हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे वो इस वार को जीत गए। उनके जीतने से क्या हुआ कि यहाँ एक समझौता होना शुरू हुआ। क्या हुआ, एक ट्रीटी साइन की गई, ट्रीटी ऑफ लाहौर कहा जाता है इसे। इसको साइन किया गया था नाइन्थ मार्च 1846 के। इस ट्रीटी में लिखा गया था डेढ़ करोड़, 1.5 करोड़ रुपीस मांगे थे ब्रिटिशर्स ने, किससे, पंजाब गवर्नमेंट, लाहौर गवर्नमेंट से, मतलब ये जो सिख लोगों की गवर्नमेंट थी उससे, दुलीप सिंह की गवर्नमेंट से, या, या वो सारे जितने भी उनके फोर्ट्स हैं, टेरिटरीज़ हैं, और जो हिली एरियाज़ में उनके जो, जो भी उनका राजपाट में एरिया आ रहा है, रिवर ब्यास से लेकर रिवर इंदस तक इंक्लूडिंग कश्मीर, या तो वो सब कुछ अंग्रेज़ों को दिया जाए या 1.5 करोड़ रुपीस दिए जाए। उस वक़्त की करेंसी वहाँ पंजाब में जो करेंसी थी नानक शाही करेंसी कहलाती थी, उसमें उन्होंने वो मांगा। वाइल साइनिंग द ट्रीटी, जब ये ट्रीटी साइन की जा रही थी, British governor general sir Henry Hardinge with two East India Company officers, दो ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिसर्स के साथ सर हेनरी हार्डिंजे मौजूद थे, जो गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल थे उस वक़्त के ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स के। और इधर से कौन था, दिलीप सिंह, और उसके साथ सात मेंबर प्रेजेंट थे। तो किंग दिलीप सिंह जो है उसकी उस वक्त की जो हालात थी, तो उन्होंने 75 लाख पे किया था और कहा कि हमारी जो जम्मू कश्मीर की लैंड है वो आप ले सकते हो, हम ये 75 लाख दे रहे हैं और बाकी के 75 लाख के बदले हम आपको जम्मू कश्मीर देते हैं। जम्मू कश्मीर का इसके बाद क्या हुआ, गुलाब सिंह ने इस, इस सिचुएशन का फ़ायदा उठा लिया। उन्होंने कहा कि I will pay this 75 lakh, मुझे कश्मीर दे दो। तो he paid the remaining 75 lakh in the treaty called as Treaty of Amritsar. Amritsar की ट्रीटी कहा जा, कही जाती है। सिक्सटीन मार्च 1846 को इन्होंने वो पेमेंट कर दी और after that Jammu Kashmir became princely state under Dogra rule, क्योंकि ये डोगरा थे, उसके बाद जम्मू कश्मीर जो है प्रिंसली स्टेट बने। ओके, और इस प्रिंसली स्टेट में क्या क्या हुआ, मतलब यहाँ से आगे की हिस्ट्री जो है वो पार्ट मिलेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, जो है history of Jammu, history of Jammu में आपको मिलेगा। ओके, बाय द वे ये आगे जो अभी हमारी स्लाइड चल रही है, इस स्लाइड पे आपको कुछ किंग्स के नाम मिल रहे हैं स्टार्टिंग से, ठीक है, Gonanda वन से लेकर आज तक जितने भी मिलेंगे। ये अगर आप चाहोगे तो कुछ ये जस्ट फॉर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए कि किसी राजा का नाम ज़रूरी है, उसके बाद कौन आया था, इसके बाद कौन आया था, तो ये आपको स्लाइड को रोकना पड़ेगा, पास करो, देखो, आगे बढ़ो, पास करो, देखो, आगे बढ़ो। ओके ओके, अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी, अच्छी लगी यहाँ तक जो भी हमने पढ़ा, अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए हमारे वीडियो को और इस वीडियो को उन दोस्तों तक पहुंचाइए, उन लोगों तक पहुंचाइए जो पढ़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं History of Kashmir, लेकिन उनके पास सोर्सेज नहीं हैं, उन तक पहुंचाइए और मीन्स शेयर कीजिए। और if you are new for the channel please subscribe it. अगर अगर पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Okay, wish you all the best and bye.